अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं health touch YouTube channel Rashid Ahmed. आज मैं आप लोगों के साथ चिकन के रान का क्रिस्पी और स्पाइसी और टेस्टी recipe शेयर कर रहा हूँ। यह मैं दो तीन बार बना के यूज़ कर चुका हूँ, बहुत ज़्यादा लजीज टेस्टी है। अब आप लोगों के साथ इसको शेयर कर रहा हूँ, आप लोग भी इसको मेरी तरीके से बनाइए और मज़ा उठाइए, देखिए कितना टेस्टदार है। शेयर करके वो कमेंट करके बताइए हमारे को कि कैसा आपको लगता है हमारा recipe. समझे ऐसे बनाएंगे तो आप बार बार इसी तरीके से बनाएंगे। आइए देखते हैं इसके अंदर क्या क्या कैसे कैसे recipe बना है। ये पाँच सौ करीब चार से पाँच पाँच सौ छः सौ ग्राम करीब हुआ है ये रान का। ये छः पीस वज़न कराया है हमने लेके। इसमें एक दस से पंद्रह ग्राम डेढ़ चम्मच तक अदरक का पेस्ट डालेंगे, एक डेढ़ चम्मच लहसुन पेस्ट डालेंगे और एक से डेढ़ चम्मच हरी मिर्ची डालेंगे और ऊपर आधी चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देंगे। और ये एक चम्मच भर को लाल मिर्ची डालेंगे तीखी वाली, काली मिर्च आधा चम्मच डालेंगे, काली मिर्च का पाउडर है। ये धनिया आधा चम्मच डालेंगे, धनिया पाउडर है। ये सोडा है, खाने वाला सोडा, ये थोड़ा डालेंगे, इसको गलाने में टेंडर करने में बहुत मदद करता है। अभी हस्ब ज़ायका आप नमक डाल लें, जैसा आपको पसंद हो, थोड़ा कम या ज़्यादा। अब ये कसूरी मेथी आपको पसंद है, अच्छा लगता हो तो खाएं, खुशबू अच्छा आ जाता है, नहीं तो ना डालें। मैं डालता हूँ इसलिए मैं डाला हूँ। अब इसके अंदर ये चाट मसाला डाल दें, थोड़ा सा चटपटा हो जाएगा अंदर से। और ये नींबू डालेंगे, एक नींबू का रस पूरा निचोड़ देंगे अंदर, ताकि अच्छे से टेंडर हो जावे सब सोडे के साथ मिल के। आप लोग को मेरी recipe पसंद आ रही हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। हम लोग बहुत मेहनत करते हैं recipe बनाने में, ये एक लाइक का तो हक बनता है, लाइक कर दिया करिए, कुछ पैसा तो लगता नहीं है। और अपने दोस्तों के साथ और अपने ग्रुप में ज़रा शेयर भी कर दिया करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाए वीडियो का लिंक।
और इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर मिलाएंगे। फूड कलर ये तो ऑप्शनल है, चाहिए तो आप मिलाएं या तो ना मिलाएं, नहीं मिलाएंगे तो ज़रा खूबसूरत आएगा, अच्छा आएगा। बहुत ज़्यादा नहीं मिलाए, हिसाब से मिलाएं थोड़ा। अच्छे से इसको मसाज कर कर के हल्के हाथ से मिला के दें। और मिलाने के बाद इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे। पहले खूब अच्छे से मिलाइए मसाला ताकि अच्छे से अंदर तक जज्ब हो जाए। एक घंटे के लिए इसको रख देंगे। एक घंटे के बाद इसको खोल के फिर देखेंगे और इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिलाएंगे जो इसको कुरकुरापन देगा। यानी कि एक दो चम्मच चावल का आटा मतलब दस पंद्रह से बीस ग्राम करीब, आधा किलो से छः सौ ग्राम chicken kebab में डाल दें। और एक बीस ग्राम तक एक चने का आटा डाल दें, बेसन। हाथ के मदद से अच्छे से इसको मिक्स करें, हल्के हल्के हाथ से करें, ज़्यादा ज़्यादा जोर से न रगड़ें। बस मसाले का जो हल्का सा पानी जो छोड़ा रहता है नमक का, वो सब मिक्स हो जावे। और इसके बाद फिर हाथ साफ करके एक कढ़ाई में तेल गरम कर लें। तेल ज़रा अच्छा गरम करें तेज़ आंच में, और ये तेज़ आंच में डीप फ्राई के लिए रखें। एक दो मिनट के बाद आंच स्लो कर दें, मीडियम आंच में कर लें। और एक पाँच से सात मिनट अच्छे से फ्राई कर लें। दो तीन मिनट एक तरफ, फिर दो तीन मिनट एक तरफ। अब देखिए ये हमारा पहला घान तीन पीस का हो गया है। इसको हम निकाल लेंगे। इसको संभाल के निकालें, तेल सब निथार के ये प्लेट में निकाल लेंगे तीन भी पीस। अब इसके बाद वो दूसरा तीन पीस भी डाल करके हम फ्राई कर लेते हैं।
ये चिकन हमारी बॉडी के अंदर मसल्स को बड़ा बिल्ड करने में बहुत मदद करता है, प्रोटीन में फुल होता है।
देखिए ये दूसरा पीस भी हमारा ये तीन पीस हो गया है। ये पाँच छः मिनट इसको भी लगा है करने में।
चिकन को वीक में एक से दो बार बना के खाते रहना चाहिए, इससे हमारी बॉडी कम्युनिटी बढ़ती है और इससे प्रोटीन फुल मात्रा में हमको मिल जाता है। चिकन के अंदर प्रोटीन हाई प्रोटीन होता है, ये हमारे बॉडी के लिए बहुत अच्छा है।
देखिए तेल में मसाला भी ज़्यादा नहीं छूटा है, तेल भी एकदम साफ दिख रहा है। अब इसको हम प्लेटिंग कर लेंगे, एक एक पीस कर को आराम से रख लेंगे। देखिए कितना माशाअल्लाह जायक खूबसूरत दिख रहा है और जायकेदार भी है, टेस्टी भी है।
स्नैक टाइम में, टी टाइम पे आप इसका इस्तेमाल करें या खाने लंच के अंदर भी खाने के साथ खा सकते हैं। जैसा चाहे वैसा इसके साथ एंजॉय कीजिए। बहुत ज़्यादा टेस्टी है, लजीज है। Chicken tangdi kabab, रात बोले या टंगरी बोले, बात एक ही है। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। नेक्स्ट वीडियो में दूसरी recipe के साथ फिर से मिलेंगे इंशाअल्लाह।